भारतीय टूरिस्ट मोबाइल ऐप के जरिए एफिल टावर में रुपये में भुगतान कर पाएगा।
जबरदस्त जबरदस्त जबरदस्त, शायद यही कहना बनता है, बहुत जबरदस्त।
इंडिया ग्लोबल हो रहा है। ये जो ये खबर आई कि आईफल टावर मेक्स हिस्ट्री, तो मैंने कहा कि इस खबर को तो ऐसे होना चाहिए था कि India makes history.
Online transaction हर कोई अब हर शॉप पे इवन हर डेयरी वाले पे के पास भी उनके पास होता है, वो स्कैनिंग करते हैं, स्कैनर्स होते हैं और वो पेमेंट हो जाती है जी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये चीज़ नहीं।
यूपीआई को बहुत सारी कंट्रीज ने अडॉप्ट कर लिया है। हाँ। अभी फ्रांस ने भी इंडिया से रिक्वेस्ट की थी कि भाई अपना यूपीआई मुझे दे दो, हमें दे दो, ताकि आपके आने वाले लोगों के लिए यहाँ पर प्रॉब्लम ना हो और हमारे लोग भी आपकी यूपीआई को यूज़ करें, हमारे जो फ्रेंडली रिलेशन है मजीद मजबूत हो सके। अमेरिका ने भी इंडिया से मांग चुका यूपीआई।
मैं ये समझता हूँ कि ये इतना बड़ा अचीवमेंट है भारत का कि पहले तो भारत ने अपनी इकोनॉमी को डिजिटलाइज किया ऑल अक्रॉस इंडिया सक्सेसफुली। वहाँ भारत में एक सिस्टम नहीं, कई सिस्टम चल रहे हैं।
जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक और वीडियो में। मैं हूं शैलेश। दोस्तों, पेरिस के एफिल टावर पर यूपीआई को लॉन्च किया गया है। अब लोग यूपीआई के जरिए एफिल टावर के लिए टिकट बुक कर सकेंगे। तो इसको लेकर पाकिस्तानी मीडिया में क्या बातें चल रही हैं, चलिए पहले सुनते हैं, उसके बाद इसके बारे में बात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं।
ग्लोबल तो यूपीआई अब ग्लोबल हो गया। असल में ताहिर साहब, क्या हम इसको ऐसे लें कि इंडिया ग्लोबल हो रहा है? ये जो ये खबर आई कि आईफल टावर मेक्स हिस्ट्री, तो मैंने कहा कि इस खबर को तो ऐसे होना चाहिए था कि India makes history, Indians UPI makes history. कैसे देख रहे हैं आप इस डेवलपमेंट को?
देखिए, यूपीआई तो ऑलरेडी वर्ल्ड वाइड जाना जाता है, इसलिए कि इंडिया की 1.4 प्लस बिलियन मार्केट में ये जो इंटरफेस पेमेंट सिस्टम है वो ऑलरेडी सक्सेसफुली इंडिया में चल रहा है। आपने ग्लोबल की बात की तो ग्लोबली अब बड़ी बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि फ्रांस में एक तरह से ये वहाँ पे भी काम करेगा और भारतीय टूरिस्ट भी बहुत जाते हैं फ्रांस और एफिल टावर्स पे भी जा रहे हैं। तो देखिए, ये सारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या वो जो एआई का काम है इंटरनेशनल जो हो रहा है पूरे का पूरा, उसमें भारत का कंट्रीब्यूशन तो ऑलरेडी बहुत है ना इंटरनेट में और इस आईटी टेक्नोलॉजी में बेतहाशा है। तो मेरे लिए कोई ये अचंभे की बात नहीं है। आप बहुत जल्द सुनेगी, मैं तो एंटिसिपेट करता हूँ कि अमेरिका में भी बहुत सारी जगहों पे आपको यूपीआई का हो जाएगा, क्योंकि जब मैं भारत जाता हूँ तो वहाँ पे मैं दस रुपए की चाय भी खरीदता हूँ, तो मैं चूँकि वहाँ का रहने वाला नहीं हूँ, मैं तो कनाडा से जाता हूँ, तो मुझे बड़ा रश्क होता है, लोग अपना फ़ोन खोलते हैं और वो दस रुपए की भी पेमेंट कर रहे हैं।
तो मुझे वो बाज़ कैश में देता हूँ तो वो कहते हैं जी चेंज नहीं है हमारे पास, आपके पास नहीं है जो आप ही हमें पेमेंट कर सके। तो मैं ये समझता हूँ कि ये इतना बड़ा अचीवमेंट है भारत का कि पहले तो भारत ने अपनी इकोनॉमी को डिजिटलाइज किया ऑल अक्रॉस इंडिया सक्सेसफुली। वहाँ भारत में एक सिस्टम नहीं, कई सिस्टम चल रहे हैं। अब ये मतलब पेरिस में भी हो जाता है तो ज़ाहिर है इतनी बड़ी खबर बनती है। अभी फ्रांस के प्रेसिडेंट 26 जनवरी को भारत आए हुए थे और ज़ाहिर है भारत ने उसी मौके से फ़ायदा उठाते हुए इसकी अनाउंसमेंट की, उसके लिए काम किया। तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि भारत
और ताहिर साहब, मैं ये देख रही थी कि इसके अंदर ये भी है कि जो इसमें अपॉर्चुनिटी जो है फ्रांस के लिए भी है, क्योंकि second largest group of international visitors to the Eiffel Tower जो है that is from India.
Yes, बिल्कुल बिल्कुल है, बिल्कुल है। देखिए, मैं थोड़ी सी बात को डिफरेंट करूंगा। अभी मैं एबीसी टेलीविज़न जो अमेरिका के one of the biggest television है, उस पर कुछ दिन पहले एक डिबेट सुन रहा था, तो वो तो यहाँ तक कह रहे हैं कि अब इंटरनेशनल जो करेंसीज हैं उनमें Indian rupees is also one of the five currencies. उसका कारण ये है कि रशिया के साथ जो ट्रेड हो रहा है तेल का, वो इंडियन रुपीस में हो रहा है। और फिर ग्लोबल साउथ के बहुत सारे देशों में इंडिया का ट्रेड रुपीस की सूरत में होता है, इवन ईरान के साथ रुपीस की सूरत में होता है।
हम्म।
तो मतलब इंडियन रुपीस तो इंटरनेशनल करेंसी बना हुआ है और वो बिलियंस एंड बिलियंस रुपीस, शायद बिलियंस तो थोड़ा, ट्रिलियन रुपीस, because जब रुपीस की बात आती है तो एक यूएस डॉलर का कोई 80 प्लस रुपीस है इंडिया का। तो आप उसी हिसाब से देख लीजिए कि ये जो billions and billions US dollar की ट्रेड दुनिया में इंडियन रुपीस की अब शक्ल में हो रही है, इवन मिडिल ईस्ट में हो रही है। तो Indian rupees is one of the, वो जो खुद अमेरिकन कह रहे हैं, one of the top five currencies, trading currencies, international trading currencies.
ज़बरदस्त हो गया। बात करने का पर्पस आपसे ये है, अगर मैं डिजिटलाइज की बात करूँ, कौन ज़्यादा कौन सी ज़्यादा कंट्री डिजिटल है, पाकिस्तान या फिर हिंदुस्तान?
हिंदुस्तान ही है, ये सबको पता है।
अच्छा, इतने दावे के साथ कैसे कह रहे हो आप?
हाँ जी। उधर जो रेहड़ी वाला है या वो दूर दराज जिधर वो ट्रांसपोर्टेशन का सही इंतज़ाम नहीं है, उधर उनके पास वो सिस्टम पड़ा हुआ है, क्यू क्यू आर कोड उन्होंने पहले रखा हुआ है सामने, ताकि डायरेक्ट वो हम क्यू आर स्कैन करो पेमेंट कर दे। हाँ,
क्या हमारे यहाँ पर इतनी अवेयरनेस है?
हमारे यहाँ हमारे यहाँ अगर हम करने जाए वो ये ना समझे, वो ये समझते हैं कि फ्रॉड करने लगे हैं दुकानदार। हमारे दुकानदारों को आइडिया ही नहीं। हमारे हमारे मुल्क में पचहत्तर का नोट नहीं चल रहा क्योंकि उनको साफ करना नहीं आता, तो उनको ये ये चीज़ वो कहाँ कैसे लाएंगे अगर हुकूमत ही इनको सपोर्ट नहीं करेगी। मतलब ये भी है ना, और आए दिन हमारा ईजी पैसे का वो जो सर्वर है वो भी डाउन हो जाता है, ये भी एक फैक्ट है। ये पिछले दो हफ्तों में तीन बार ये मसला हो चुका है।
तो आप
क्या कैसे देखते हैं डिजिटल पेमेंट डिजिटलाइज होना कितना ज़रूरी है और क्या इससे कोई इम्पैक्ट पड़ता है बाहर की कंट्रीज़ का हम पे?
ज़ाहिर बात है, ये असल में इसका एक ये भी फ़ायदा है कि अगर आप पैसे अकाउंट में रखोगे, चोरी होने के भी वो भी चांसेस कम होते हैं, क्योंकि वो अगर आपका मोबाइल छिन गया, फ़र्ज़ करो मोबाइल छिन गया, वो मोबाइल में से पैसे तो नहीं निकाल सकते अगर आपका डिजिटलाइज है, तो ये भी है।
इंडिया हमसे बहुत आगे जा चुका है, हम यहाँ पे सुई तक नहीं बना सकते, इंडिया हर चीज़ से आगे निकल चुका हुआ है। हमें ये चीज़ हमारे जो हुक्मरान है जो भी आएंगे उनको ये चीज़ देखनी चाहिए कि हमारा मुल्क कहाँ पे है, हमने इसको कहाँ पे लेके जाना। ये सियासत में हर चीज़ को छोड़ें, कौन क्या करता है। ये देखिए हमारे हमारा जो मुल्क पाकिस्तान है इसमें क्या हो रहा है। मैं ये चाहता हूँ हमारा कि पाकिस्तान आगे जाए, तरक्की करे। हमारे यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोग हैं माशाअल्लाह जिनके पास अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा ज़हीन है, उनको आगे लेके आया जाए।
इंडिया से ज़्यादा ज़हीन लोग हमारे पास हैं।
तो फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो रिपब्लिक डे पर जब भारत आए थे तो उन्होंने चाय पी थी और चाय की पेमेंट जो है 10 या 20 रुपये यूपीआई के ज़रिए हुआ था। ये वीडियो काफ़ी वायरल भी हुआ था। तो दोस्तों अब जो है एफिल टावर पर यूपीआई को लॉन्च किया गया है। ये बहुत ही खुशी की बात है, हमारा यूपीआई जो है वो ग्लोबल हो रहा है, हमारी करेंसी जो है वो ग्लोबल हो रही है। तो चलिए आपने वीडियो पूरा देखा, कमेंट्स करके बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।